नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा। आस्था के इस प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गुरुवार का दिन ब्रह्मा और बृहस्पति का दिन माना गया है। भाग्य को जागृत करने और लंबी आयु के लिए गुरुवार का व्रत करना चाहिए। गुरुवार को मंदिर जाने का भी बहुत ही खास महत्व होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि गुरुवार के दिन कौन से कार्य नहीं करने चाहिए? इस दिन शेविंग ना बनाएं और शरीर का कोई भी बाल ना काटें, अन्यथा संतान सुख में बाधा उत्पन्न होगी। इस दिन नाखून भी नहीं काटना चाहिए। दक्षिण और पूर्व में यात्रा करना वर्जित है। खासकर इस दिन दक्षिण दिशा में दिशा शूल रहता है। यात्रा जरूरी हो तो दही या जीरा खाकर घर से बाहर निकलें। गुरुवार को ऊपर से नमक डालकर नहीं खाना चाहिए, इससे स्वास्थ्य पर असर पड़ता है और हर कार्य में बाधा आती है। नमक खाने से गुरु अस्त हो जाता है। इस दिन दूध और केला खाना वर्जित माना गया है। इस दिन गुरु, देवता, पिता, दादा और धर्म का अपमान करना या मजाक उड़ाना भारी पड़ सकता है। इस दिन कपड़े धोना वर्जित माना जाता है। इस दिन पोछा लगाना भी वर्जित माना गया है। ऐसा करने से गुरु ग्रह अशुभ होता है, जिससे व्यक्ति को भाग्य का साथ नहीं मिलता। इस दिन खिचड़ी खाने को भी वर्जित माना गया है। ऐसा माना जाता है कि गुरुवार के दिन महिलाओं को बाल नहीं धोना चाहिए, क्योंकि इससे गुरु कमज़ोर होता है और कहा जाता है कि इससे संपत्ति और संपन्नता सुख में कमी आती है। गुरुवार के दिन पूजा पाठ से जुड़ा सामान, आंखों से जुड़ी कोई वस्तु, कोई धारदार वस्तु जैसे चाकू, कैंची, बर्तन आदि नहीं खरीदना चाहिए। आस्था से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ABNN news.